नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि पुलिस अगर किसी पर्सन को अरेस्ट करती है तो वो किसी के घर में घुसकर कर सकती है या फिर किसी के apartment में, किसी के place पर जो उसका पर्सनल place हो, किसी पर्सन को अरेस्ट करना है और वो कोई पर्सन जिस पर्सन को अरेस्ट करना है वो किसी के घर में है, किसी के place पर है, ठीक है, वो छिपा बैठा है वहां पर, क्या वहां पर अरेस्ट कर सकती है उसको जबरदस्ती? अगर वहां पर जो उसका मालिक है अगर वहां पर उसको मना कर रहा है कि आप नहीं जा सकते अंदर, तो तब भी उसको अरेस्ट कर सकती है। मैं इस पूरी वीडियो में आज आपको यही बताने वाला हूं, अगर किसी place पर किसी पर्सन को अरेस्ट करना है तो क्या वहां पर police officer जबरदस्ती घुस सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जो Section 44 है भारतीय नागरिक सुरक्षा Sanhita में, इसमें बताया गया है कि पुलिस कब एंटर करेगी किसी के place पर जाकर जिस पर्सन को अरेस्ट करना है। अब देखिए यहाँ पर जो sub-section 1 है, Section 44 में जो sub-section 1 है, यहाँ पर बताया गया है अगर किसी police officer को या फिर किसी पर्सन को warrant एग्जीक्यूट करने के लिए बोला गया है कोर्ट की तरफ से, जिस पर्सन को अरेस्ट करना है, जिस पर्सन के अगेंस्ट warrant आए हैं, ठीक है, अरेस्ट warrant हुआ है जिसके अगेंस्ट में, और वो पर्सन किसी place पर छिपा बैठा है, किसी के घर में छिपा छिपा बैठा है या फिर किसी के फ्लैट पर छिपा बैठा है, किसी के apartment में छिपा बैठा है, तो वहां पर जाकर क्या पुलिस उसको अरेस्ट कर सकती है उस place में एंटर करके? बिल्कुल कर सकती है उसको अरेस्ट, लेकिन उसको वहां से परमिशन लेनी पड़ेगी जिसकी वो प्रॉपर्टी है, जिसकी वो प्रॉपर्टी है ना, जहां पर वो छिपा बैठा है, उसी के ओनर से उसको परमिशन लेनी पड़ेगी। अब मान लीजिए जिस पर्सन को अरेस्ट करना है वो उसी की प्रॉपर्टी है, अब परमिशन किससे लेगी? अब उसको तो बताएगी ना, पहले अनाउंसमेंट करेगी उसके घर के बाहर जाकर कि आप आपको अरेस्ट करने वाले हैं हम, सो प्लीज बाहर आ जाइए। अगर वो नहीं आता है, वो कुंडी लगा लेता है अपने घर में जा घर में, तो फिर वहां पर उसको अरेस्ट कर सकते हैं पुलिस जाकर उसके जबरदस्ती घर में एंटर करके, जबरदस्ती एंटर किया जा सकता है। या फिर जिसका जिसकी वो प्रॉपर्टी अगर उससे कंसेंट ले ली है तो तो तब वहां पर एंटर करेगी वहां पर। लेकिन वहां पर अगर वो परमिशन ले रही है जिसकी प्रॉपर्टी है ओनर की, अगर वहां से उससे परमिशन ली जा रही है तो वहां पर तोड़ फोड़ नहीं करेगी। लेकिन अगर वहां पर जरूरी लगे तब तोड़ फोड़ कर सकती है। अगर police officer को जरूरी लगे तभी करेगी वहां पर तोड़ फोड़। अगर वहां पर किसी खिड़की को तोड़ना है, किसी विंडो को तोड़ना है, ठीक है, या फिर जहां से भी आ जा सकते हैं उस place पर, उसको तोड़कर एंटर कर सकती है वहां पर और बाहर भी आ सकती है, ठीक है। तो sub-section 1 के अंडर वो एंटर कर सकती है जो प्रॉपर्टी का ओनर है उससे परमिशन लेकर के। तो sub-section 1 में सिंपली ये बताया गया है। और जो sub-section 2 है, sub-section 2 में ये बताया गया जिसकी प्रॉपर्टी है, जो मैंने अभी sub-section 1 में बताया था, उससे परमिशन ली जा रही थी वहां पर, परमिशन लेकर के तब एंट्री कर रही थी वहां पर उस place पर उस पर्सन को गिरफ्तार करने के लिए। लेकिन अगर वहां पर वो परमिशन नहीं दे रहा जिसकी प्रॉपर्टी है, जिस place पर वो पर्सन छिपा बैठा है, तो वो जिसकी वो प्रॉपर्टी है वो वहां पर परमिशन नहीं दे रहा उनको अंदर जाने की कि आप नहीं जा सकते, ये मेरी प्रॉपर्टी है। और वहां पर अगर police officer को जरूरी लगता है कि उस पर्सन को अरेस्ट करना ही करना है, क्योंकि police officer को वहां पर लगता है कि वो पर्सन escape हो जाएगा नहीं तो, वो भाग जाएगा, फिर हमारे गिरफ्त में नहीं आएगा। तो उन केसेस में वहां पर वो जबरदस्ती एंट्री करेगी। वो कैसे भी एंट्री कर सकती है उस घर में, विंडो को तोड़कर, जो डोर है, हाउस के डोर है उसको तोड़कर, जो place का कोई भी ऐसा हिस्सा जहां से एंटर किया जा सकता है उसको तोड़कर एंटर कर सकती है। पुलिस के पास वहां पर राइट होता है उस पर्सन को अरेस्ट करने का। अगर police officer को वहां पर लगता है कि वो escape कर जाएगा, वो भाग जाएगा पर्सन, फिर हमारी गिरफ्त में नहीं आ सकता, तो उन केसेस में ही करेगी। अगर वहां पर लग रहा है कि वो पर्सन सरेंडर कर देगा हमें, तो तब नहीं करेगी, वो फिर बाहर ही खड़ी रहेगी, वो एंटर करने की उनको जरूरत भी नहीं है। पहले तो वहां पर प्रॉपर्टी के ओनर को बताएगा ना कि आप हमें सरेंडर करा दीजिए उस पर्सन को, तो फिर वहां पर अगर वो अपने आप सरेंडर करा देता है पर्सन police officer को, तो फिर वहां पर उसके बाद एंट्री करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, और ना ही वहां पर तोड़फोड़ करने की जरूरत है। पहले वहां से परमिशन लेनी पड़ती है जिसकी वो प्रॉपर्टी है। Sub-section 2 के अंडर सिर्फ यह बताया गया कि वहां पर अगर परमिशन नहीं मिल रही है प्रॉपर्टी के ओनर से, तो वहां पर जबरदस्ती घुसा जा सकता है उस प्रॉपर्टी को ब्रेक करके, मतलब कि जहां से भी एंट्री की जा सकती है, विंडो से, डोर से, या फिर कोई भी ऐसा हिस्सा। तो sub-section 2 में सिंपली यही बताया गया है। और इसमें एक sub-section 2 में प्रोवाइजो बताया गया है, कोई भी ऐसा place है जहां पर पर्दा नशी फीमेल्स है, तो पर्दा नशी फीमेल होती है वो मतलब कि पब्लिकली नहीं आती, वो मतलब कि अपने घूंघट में रहती है। जैसे अभी भी गांव के कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर ऐसी प्रथा है, ये कस्टम होता है फीमेल्स के लिए, जहां पर वो पब्लिकली नहीं आती है, वो एक किस्म से अपने पर्दे में रहती है। तो इस केस में क्या वहां पर वो एंट्री कर सकती है पुलिस किसी पर्सन को अरेस्ट करने के लिए जिस place पर वो है, और उसी place पर वहीं पर वो पर्दानशी लेडीजें भी हैं, ठीक है, तो क्या वहां पर एंट्री करेगी? नहीं करेगी। पहले वहां पर अनाउंसमेंट करवाएगी, तब जाकर वहां पर एंट्री करेगी। उनको वहां पर बोलेगी कि आप बाहर आ जाइए, हमें उस पर्सन को अरेस्ट करना है जो पर्सन इस घर में छिपा बैठा है या फिर इस apartment में कोई भी जगह हो सकती है, तो तब जाकर वहां पर अरेस्ट करेगी, ठीक है। मतलब कि नोटिस दिया जाएगा उन फीमेल्स को जो फीमेल्स वहां पर पर्दानशी है, जो मतलब कि पब्लिक में नहीं आ सकती, तो वहां पर फी, जो फीमेल police officer होती है वहां पर उनको बुलाया जाएगा और उनको मतलब कि उस जगह से हटाया जाएगा उन फीमेल्स को। नोटिस देने के बाद पहले नोटिस दिया जाता है उन फीमेल्स को जो पर्दानशी है, और फिर उसके बाद ही उनको क्या कराया जाएगा, उनको उस apartment से बाहर निकाला जाएगा, उस place से बाहर निकाला जाएगा जहां पर वो पर्सन अरेस्ट करना है जिस पर्सन को, और उनको मतलब कि ऐसी जगह पर रखा जाएगा जहां पर उन फीमेल्स को इंजरी ना हो। अब किसी पर्सन को अरेस्ट करने जा रहे हैं और जिस पर्सन को अरेस्ट करना है उसके पास बंदूक है और police officer के पास तो होती ही है, अब वहां पर गोलियां चलने लग जाए, ठीक है, तो वहां पर उन जो फीमेल्स है, जो पर्दानशी फीमेल्स है, उनको ऐसी जगह पर रखा जाएगा जहां पर उनको कोई इंजरी ना हो। प्रोवाइजो sub-section 2 में यही बता रहा है और कुछ नहीं है। अब चलते हैं Section 44 के sub-section 3 में कि जो police officer होता है वो जब भी अरेस्ट करने जाते हैं किसी place पर, जिस जिस place पर वो पर्सन छिपा बैठा है, जिस पर्सन को अरेस्ट करना है, उस place में एंट्री करने के लिए अपना नेसेसरी फोर्स लगाएगी।
मतलब कि जितना जरूरी हो सके उतना फोर्स लगाएगी, उतना वहां पर ब्रेक करेगी एंट्री करने के लिए। किसको ब्रेक करेगी? प्रॉपर्टी को। जैसे विंडो हो गई, डोर हो गई, जैसे अभी थोड़ी देर पहले मैंने अभी आपको बताया था, विंडो को तोड़ सकती है, डोर्स को तोड़ सकती है, या फिर कोई ऐसी जगह हो सकती है जिस चीज़ को तोड़कर वहां से आया जा सकता है या फिर जाया जा सकता है उसे उस प्रॉपर्टी में। तो उस केस में वहां पर police officer के पास वहां पर राइट होता है कि वहां पर ब्रेक कर सकती है, वहां पर कुछ नुकसान भी कर सकती है अगर वहां पर उनको जरूरी लगता है तो। और वो एक्ट police officer के थ्रू लॉफुली होना चाहिए, ठीक है, लॉफुली एंटर किया होना चाहिए जिस पर्सन को अरेस्ट करना है। अब सबसेक्शन 3 में हिमसेल्फ भी दिया गया है, मतलब कि अगर जिस पर, जिस पर्सन को अरेस्ट करने जा रहे हैं और वहां पर 3-4 रूम्स हैं, अब जिस रूम में मान लीजिए एक रूम में देख रहे थे, उस रूम में police officer को बंद कर दिया, 3-4 police officer को उस रूम में बंद कर दिया, तो police officer गेट को तोड़कर भी बाहर निकल सकते हैं, विंडो को तोड़कर भी बाहर निकल सकते हैं। अगर उनको बाहर आना है तो वो किसी चीज को तोड़कर बाहर निकल सकते हैं वहां पर, उनका ये राइट होता है वहां पर। अगर वहां पर कोई नुकसान करना पड़ जाए तो वो कर सकते हैं, अगर वो लॉफुली हो तो, अगर उनको वहां पर जरूरी लगे तो। अब आपको क्लियर हो गया होगा, अगर police officer किसी पर्सन को अरेस्ट करने जाती है तो वहां पर क्या, कैसे अरेस्ट करेगी उस पर्सन को, क्या प्रोसीजर रहेगा, इसमें यही बताया गया और कुछ नहीं है Section 44 में। तो अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम जानेंगे Section 45 को। Okay bye.